बड़े ख़बर बदलापूर से जोड़ी आपको दाते चाने हैं तो बदलापूर में इंटेनरेट सर्विस पर रोक लगाती कही है मासूमों किसाथ हुए हैवानियत पर लोगों में लगातार गुस्ता जारी है नचारसी ने मामले पर रिपोर्ट भी तलब की है माराष्ट रसीम शिंदे ने लोगों को भरोसा दिलाया है यकिन दहानी कराई है कि मामले की जल्द जल्द जाच होगी है और फास्ट ट्रैक कोट में ये केस जाएगा और जो मतासरीन है उनको इंसाफ भी दिलाया जाएगा तो बदलपोर वामने से जोड़ी अपडेट आपको बता दे चलें जहाँ पर इंटेनेट सर्विस पर फिलहाल पावंदी लगाई गई है किसी दहां की अफवार ना पहले और मासूमों के साथ पेशाई हैवानियत को लेकर लोगों में जबर्दस गुस्सा देखने को मिल रहा है और जबर्दस ते मुखालफत भी से पूरे मामने की दरज कराई गई आपस में पुलिस और लोगों के बीच भीड़त भी देखने को मिली लाठी या डंडो का इस्तमाल भी किया गया पुलिस की तरफ से बहरहाल महराज के सीम एकनाज शिंदे ने लोगों को भरोसा दिराया है कि मामला फास्ट ड्राक कोर्ट में जाएगा और इसकी जल्द से जल्द पूरी जो कारवाई है तेजी से तफ्तीश की जाएगी तो इंटरनेट सर्विस पर फिलाल रोक लगा दी गई है किसी भी दहा के वावाल से बचने के लिए रोक लगाई गई है हालात मामूल पर लॉटने पर ही रोक को भटाया जाएगा और मामला फास्ट ड्राक कोर्ट में जाएगा इसको लेकर एक सीम एकनाज शिंदे ने यकें दहानी कराई